तो आज हम करेंगे हिंदी का प्रैक्टिस सेट नंबर सिक्स। तो आज हम हिंदी का प्रैक्टिस सेट नंबर सिक्स करेंगे। तो आप में से कई सारे लोग ये कह रहे थे कि ये जो प्रैक्टिस सेट है हिंदी का, इसमें क्या होता है कि हमारे बहुत ज़्यादा हिंदी के सही हो जाते हैं, ये आसान है, आर डब्ल्यू ए के कठिन होता है। तो मैं मानता हूँ कि आर डब्ल्यू का कठिन होता है, लेकिन अगर आप प्रीवियस ईयर जो हमारा सत्रह और अट्ठारह को हुआ था उसको देखेंगे तो मैं उसको कल से करा दूंगा, जो चार पेपर हुए थे उसको मैं करा देता हूँ। उसमें आप देखोगे हूबहू ऐसे ही सवाल पूछे गए थे, मतलब इतना ही कठिन पूछा गया था। आप लोग प्रीवियस ईयर के हिसाब से ही चलना है, तो अगर वहाँ पे कठिन पूछा जा रहा है तो वो अच्छी बात है, वो हमारे अच्छे के लिए है, वो ताकि हम अच्छे से तैयार हो सकें, ठीक है। बाकी मैं कल कराऊंगा आपको, आप लोग देखिएगा कितना आसान आसान क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछा गया था, ठीक है। तो आज का चलिए हम प्रैक्टिस सेट अपना शुरू करते हैं। तो प्रैक्टिस सेट ज़रूर लीजिएगा, काफ़ी मदद मिलती है इससे, काफ़ी अच्छा लगता है और अच्छा भी होता है, इससे आपका इंप्रूव ज़रूर होगा, ठीक है। तो चलिए चलते हैं। तो पहला प्रश्न है हमारा कि मात्रा के आधार पर स्वर कितने प्रकार के होते हैं। तो इसका सही आंसर है तीन प्रकार के होते हैं। तो मैं यहाँ पे एक चीज़ आपको क्लियर कर दूँ कि मात्रा के आधार पर स्वर तीन प्रकार के होते हैं, लेकिन अगर कभी पूछ दे कि हिंदी में मात्रा के आधार पर स्वर कितने प्रकार के होते हैं तो दो प्रकार की। तो मैं एक चीज़ बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पे हिंदी नहीं प्रयोग हुआ है, इसीलिए हम तीन मार रहे हैं, क्योंकि अगर हिंदी प्रयोग होता है तो दो होता है। तो मैं बता दूँ कि एक ह्रस्व स्वर होता है, ह्रस्व स्वर, एक दीर्घ स्वर, एक होता है प्लुत स्वर, एक होता है प्लुत स्वर, एक होता है प्लुत स्वर। तो जो प्लुत स्वर होता है उसकी संस्कृत, संस्कृत में चर्चा है, हिंदी में चर्चा नहीं है। तो कभी भी आपसे पूछे कि हिंदी वर्णमाला में मात्रा के आधार पर स्वरों की संख्या, तो उसे दो बताइएगा। लेकिन अगर ऐसे ही नॉर्मली पूछ दे कि मात्रा के आधार पर स्वर कितने प्रकार के होते हैं तो वो तीन है, ठीक है। तो इसका आंसर इसीलिए तीन हो गया है, एक तो ह्रस्व स्वर, एक तो दीर्घ स्वर, एक तो प्लुत स्वर, ठीक है। तो आगे चलते हैं। तो हमारा अगला प्रश्न है, प्रश्न है प्रश्न नंबर दो कि निम्नलिखित दिए गए वाक्य में उपयुक्त विराम चिन्ह का प्रयोग कीजिए। तो यहाँ पे हमारा चार विराम चिन्ह दे रखे हैं, ये शब्द है इस सवेरा हुआ चिड़िया चहचहाने लगी, इसमें हम विराम चिन्ह लगाना है हमें। तो हम देख रहे हैं सवेरा हुआ, एक वर्ड यहाँ पूरा हो रहा है सवेरा हुआ, तो यहाँ पे अल्प विराम लगना चाहिए था हुआ के बाद, यानी अल्प विराम का प्रयोग हुआ, सवेरा हुआ, तो यहाँ पे अल्प विराम लगेगा, सवेरा हुआ चिड़िया चहचहाने लगी, ठीक है। तो इसमें हो गया अल्प विराम। आगे चलते हैं। तो हमारा अगला प्रश्न है तीन कि हवा कैसा शब्द है, हवा कैसा शब्द है। तो क्रिया तो है नहीं, सर्वनाम भी नहीं है और विशेषण भी नहीं, यानी ये किसी की विशेषता बता नहीं रहा है, तो हवा हमारा संज्ञा शब्द है। और संज्ञा में भी कौन सा शब्द है, जैसे भौतिक संज्ञा, जैसे भौतिक संज्ञा के रूप में इसे जाना जाता है, तो हवा हमारा एक संज्ञा शब्द है। कहीं कहीं इसे जातिवाचक संज्ञा भी माना गया है, लेकिन भौतिक संज्ञा में इसे गिना जाता है। आगे प्रश्न है हमारा चार कि निम्नलिखित में से किस वाक्य में सर्वनाम का प्रयोग हुआ है। निम्नलिखित में से किस वाक्य में सर्वनाम का प्रयोग हुआ है। तो देख रहे हैं आज बरसात होगी, इसमें नहीं हुआ है। मैं कल दिल्ली जा रहा हूँ, इसमें हुआ है। मैं जो है हमारा सर्वनाम है, ये किसी की जगह हुआ है। जैसे और ये सीमा और रीमा बहनें हैं तो इसमें भी नहीं हुआ है। घर का काम कर लो, इसमें भी नहीं हुआ है। तो मैं जो है हमारा सर्वनाम है, तो मैं बता दूं आपको कि सर्वनाम जो है कितने होते हैं, ग्यारह सर्वनाम होते हैं। मैं आपको बता दूं कि टोटल ग्यारह सर्वनाम होते हैं। एक बार मैं काउंट करवा देता हूं। मैं, तुम, आप, वह, जो, सो, कोई, कुछ, कौन, क्या। तो ये ग्यारह सर्वनाम हमारे होते हैं, ठीक है। और जो सर्वनाम के भेद होते हैं वो कितने होते हैं, छः। तो सर्वनाम के भेद होते हैं छः और सर्वनाम होते हैं हमारे ग्यारह। तो कौन कौन से भेद होते हैं, पुरुषवाचक सर्वनाम, निजवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, संबंधवाचक, प्रश्नवाचक, ठीक है। आगे चलते हैं तो हमारा अगला प्रश्न है कि विशेषण का लिंग किसके अनुसार होता है। विशेषण का लिंग किसके अनुसार होता है, तो इसका सही आंसर है विशेष के अनुसार। इसका सही आंसर है विशेष के अनुसार। जैसे राम काला, र, सीता काला। अब ये का, काली, ये जो काली और काला हो रहा है, जैसे ये राम है, ये विशेष विशेष है, यानी जिसकी विशेषता बताई जाती है उसे हम विशेष कहते हैं, उसे हम विशेष कहते हैं। और जो विशेषता बताता है वो विशेषण है। जैसे काला जो है राम की विशेषता बता रहा है तो ये विशेषण हो गया, और राम की विशेषता बता रहा है तो ये विशेष हो गया। तो विशेष के अनुसार लिंग चेंज होता है। जैसे राम काला है तो हमने काला लिख दिया, अब सीता काली है, अब ये लड़की है तो इसलिए हमने काली लिख दिया, ठीक है। तो विशेष जो होता है उसी के अनुसार चेंज होता है। आगे चलते हैं, इनमें से क्रिया के किस रूप में कर्ता के अनुसार लिंग परिवर्तित परिवर्तन नहीं होता है। इनमें से क्रिया के किस रूप में कर्ता के अनुसार परिवर्तन नहीं होता, ठीक है। तो इसका सही आंसर है भूतकालिक रूप में। इसका सही आंसर है भूतकालिक रूप में, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं, जैसे एग्जाम्पल देता हूं कि राम, राम ने रोटी खाई, राम ने रोटी खाई, खाई आ गया। अब मैं लिख दूं कि सीता ने रोटी खाई, तो इसके लिए भी हम खाई का प्रयोग करेंगे। राम ने रोटी खाई, सीता ने रोटी खाई, तो ये करता है और ये करता है, राम और सीता करता है, लेकिन इसके हिसाब से हम देख रहे हैं यहाँ पे क्रिया में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है, यहाँ पे दोनों का खाई प्रयोग हो रहा है। जैसे मैं कह दूँ कि राम ने खाना खाया, राम ने खाना खाया, तो मैं कहूँगा सीता ने खाना खाया, खाना खाया, सीता ने खाया खाया, यानी कुछ भी चेंज नहीं हो रहा है। कर्ता चाहे सीता हो या राम हो, क्रिया में कोई चेंज नहीं हो रहा है अगर वो भूतकाल में है, ठीक है। तो आगे चलते हैं। तो हमारा अगला प्रश्न है कि हमें प्रतिदिन सूर्य नमस्कार करना चाहिए, रेखांकित शब्द का पहचान कीजिए। प्रतिदिन क्या है? प्रतिदिन अव्यय है, तो यहाँ पे प्रतिदिन अव्यय है। तो मैं एक बार बता दूं कि अव्यय वो शब्द होते हैं जिनका प्रयोग हम किसी भी शब्द में कर सकते हैं, लेकिन उसका कभी भी चेंज नहीं होता, लिंग वचन के अनुसार उसका कभी भी चेंज नहीं होता, वो ज्यों का त्यों प्रयोग होता है, ठीक है। आगे प्रश्न है कि लिंग के आधार पर असंगत युग्म बताइए। लिंग के आधार पर असंगत युग्म बताइए।
तो कुमार का कुमारी सही है, सुंदर का सुंदरी सही है, तरुण का तरुण सही है, दास का दासी होता है, दासनी नहीं होता है, यानी ये गलत है, दास का दासी होगा, ठीक है, ना कि दासनी होगा। आगे चलते हैं, हिंदी में कितने वचन होते हैं? हिंदी में कितने वचन होते हैं? इसका सही आंसर है दो, एक वचन और बहुवचन, एक वचन और बहुवचन, ठीक है। आगे चलते हैं, दिए गए वाक्य का काल ज्ञात कीजिए, नेताजी, दिए गए वाक्य का काल ज्ञात कीजिए। कह रहा है नेताजी ने भाषण दिया, नेताजी ने भाषण दिया, तो इसका काल हमें बताना, तो इसका सही आंसर है सामान्य भूतकाल। नेताजी ने भाषण दिया, सामान्य भूतकाल। तो मैं बता दूं कि जब किसी भी वाक्य से, जब किसी भी वाक्य से क्रिया के विशेष समय का ज्ञान, ज्ञान न होता है, यानी उसके विशेष समय का पता नहीं होता कि कब भाषण दिया, क्या किया, तो वहाँ पे सामान्य भूतकाल हो जाएगा। तो हम देख रहे हैं नेताजी ने भाषण दिया, तो यहाँ से किसी भी विशेष टाइम या समय का पता नहीं चल रहा है, इसीलिए हमें सामान्य भूतकाल होगा, ठीक है। आगे चलते हैं, उसके द्वारा लिखा, उसके द्वारा लिखा नहीं जा सकेगा, उसके द्वारा लिखा नहीं जा सकेगा, इस वाक्य में कौन सा वाच्य है, ठीक है। तो इसका सही आंसर है सी, भाववाच्य। आगे चलते हैं, क्रियापरक व्याकरणिक कोटि चिन्हित कीजिए, क्रियापरक व्याकरणिक कोटि चिन्हित कीजिए, इसका सही आंसर है कारक, इसका सही आंसर है कारक, ठीक है। तो कारक ही ऐसा शब्द है जो क्रिया के साथ संज्ञा या सर्वनाम का संबंध बताता है, उसे हम कारक कहते हैं। तो क्रिया के साथ संज्ञा या सर्वनाम का या संज्ञा या सर्वनाम का संबंध क्रिया के साथ कारक बताता है, तो कारक बताता है, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा कि निम्न में से कौन सा शब्द तद्भव नहीं है, कौन सा शब्द तद्भव नहीं यानी कि वो तत्सम है। तो आठ हमारा त, आठ का होता है अष्ट, आम्र का होता है आम्र, और आधा का होता है अर्ध, यानी जो अग्नि है वो हमारा तत्सम है। तो अग्नि का जो तद्भव होगा वो आग होगा, अग्नि का तद्भव आग होगा, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा। चलते हैं अपने अगले प्रश्न पे। तो प्रश्न है हमारा कि नी उपसर्ग, नी उपसर्ग का प्रयोग किस शब्द में हुआ है, नी उपसर्ग का प्रयोग किस शब्द में हुआ है। तो हम देख रहे हैं निराशा में निरुपसर्ग का प्रयोग हुआ है, निष्फल में निस, निस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है, निष्काम में निस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। तो निगम में हम देख रहे हैं नि उपसर्ग का प्रयोग हुआ है, नि प्लस गम, निगम, ऑप्शन नंबर डी। आगे चलते हैं, प्रत्यय शब्द कितने शब्दों से मिलकर बना है, प्रत्यय शब्द कितने शब्दों से मिलकर बना है, ऑप्शन नंबर ए दो। तो प्रत्यय शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, ठीक है। एक तो प्रति, एक तो प्रति प्लस अय, एक तो प्रति प्लस अय, प्रति अय प्लस प्रत्यय, यहाँ पे यड़ संधि हो जाएगा, ठीक है। प्रत्यय, प्रत्यय शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, प्रति प्लस अय। आगे चलते हैं कि अपना गुस्सा काबू में करो, अपना गुस्सा काबू में करो, शांत रहो, ठीक है। तो शांत का विलोम हमें बताना है, शांत का विलोम कह रहा है कि कौन सा इन चार ऑप्शनों में से शांत का विलोम नहीं है। क्वेश्चन को हमेशा ध्यान से पढ़ना, नहीं पूछा है। तो हम देख रहे हैं उद्गृत ये शांत का विलोम है, उत्तेजित भी शांत का विलोम है, अशांत भी शांत का विलोम है, लेकिन स्थिर, यानी शांत का मतलब होता है स्थिर रहना, तो ये शांत का विलोम नहीं है, ये उसका समानार्थी हो जाएगा। आगे चलते हैं, विलोम शब्दों का निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित है? विलोम शब्दों का कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? यहाँ पे भी ध्यान दीजिएगा, नहीं है। तो अपना का पराया सही है, आस्था का अनास्था सही है, आकाश का पताल सही है, अग्नि का आग, तो दोनों तो आग ही है ना, तो ये सही नहीं है। अग्नि का आग नहीं होगा, अग्नि का जल होगा, ठीक है। आगे चलते हैं, अंक शब्द का अर्थ नहीं है। प्रश्न है हमारा कि अंक शब्द का अर्थ नहीं है, अंक शब्द का अर्थ नहीं है, तो गोद अंक शब्द का अर्थ है चिन्ह भी है, संख्या भी है, लेकिन अंग हमारा अंक शब्द का अर्थ नहीं है, ठीक है। अंक हमारा अर्थ शब्द का अर्थ नहीं है। आगे चलते हैं कि इनमें से आगार शब्द का पर्यायवाची कौन सा है? इनमें से आगार शब्द का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? सॉरी, यहाँ पे नहीं दे रखा है। इनमें से कौन सा आगार शब्द का पर्यायवाची नहीं है? तो आगार मतलब होता है घर, पहले मैं बता दूं तो घर, भवन, आवास, ये सब पर्यायवाची हैं, लेकिन घाम इसका पर्यायवाची नहीं है, ठीक है। आगे चलते हैं कि अनंत विश्व में अनेक देवताओं, अनंत विश्व में अनेक देवताओं की कहानियाँ प्रचलित हैं। इस वाक्य में प्रयुक्त अनंत शब्द निम्न में से किस अर्थ को व्यक्त करता है? तो इसका सही आंसर है अंतहीन। तो अनंत शब्द अंतहीन को व्यक्त करता है, यानी जिसका कहीं भी अंत न हो। इक्कीस है हमारा कि श्रुति सम भिन्नार्थक शब्द युग्म चरम चर्म का उचित अर्थ। तो चरम चर्म का अर्थ बताना है, तो चरम का मतलब होता है अंतिम सीमा और चर्म का मतलब चमड़ा होता है, तो ऑप्शन नंबर सी अंतिम सीमा और चमड़ा, ठीक है। आगे प्रश्न है कि सौ वर्ष का समय, सौ वर्ष का समय वाक्यांशों के लिए एक शब्द शताब्दी, इसका सही आंसर है ए शताब्दी, ठीक है। आगे प्रश्न है हमारा यहाँ पे क्वेश्चन नंबर तेईस कि अंकेक्षक, अंकेक्षक शब्द के लिए एक शब्द, अंकेक्षक शब्द के लिए एक शब्द बताना है, तो ऑप्शन नंबर डी आय व्यय के आंकड़ों की जांच करने वाला, उसे अंकेक्षक कहते हैं जो आय व्यय के आंकड़ों की जांच करता है, ठीक है। आगे प्रश्न है हमारा कि निकटवर्ती प्रश्न दे रखा है कि दो निकटवर्ती वर्णों के परस्पर मेल से जो परिवर्तन होता है उसे क्या कहते हैं? तो दो निकटवर्ती वर्णों, यहाँ पे वर्ड का प्रयोग हुआ है तो इसे संधि कहेंगे। तो मैं बता दूं कि अगर किसी भी दो वर्डों का निकटवर्ती वर्ड का प्रयोग होगा तो वहाँ पे हमेशा संधि होगा, लेकिन दो निकटवर्ती वाक्यों के परस्पर मेल से जो परिवर्तन होगा उसे समास कहते हैं। तो वाक्य कहेगा तो समास हो जाएगा और वर्ड कहेगा तो संधि हो जाएगा, ठीक है, ये ध्यान रखना है। चलते हैं अगले अगले क्वेश्चन पे। अगला प्रश्न है हमारा कि प्रतिदिनम शब्द का समास विग्रह कीजिए। प्रतिदिनम का समास विग्रह, तो इसका सही आंसर है बी दिन दिन प्रति, ठीक है। आगे प्रश्न है हमारा छब्बीस कि निम्नलिखित वाक्यों में से कौन से भाग में त्रुटि है? तो विद्वानों का दल आ रहा है, इसमें बताना है कहाँ गलती है। विद्वानों का दल आ रहा है, तो हम देख रहे हैं यहाँ पे जो विद्वान है यही हमारा गलत है, यहाँ पे बी नहीं होगा वी होगा, ये बी नहीं होगा वी होगा, ये विद्वान, ये विद्वान, ये विद्वान होता है, ठीक है, विद्वानों का दल, तो ये हमारा गलत है, अशुद्धि है, वर्तनी अशुद्धि है, ठीक है। आगे चलते हैं, तो अस्थायी भाव को अनुभूति के योग्य कौन बनाता है? अस्थायी भावों को अनुभूति के योग्य कौन बनाता है? तो इसका सही आंसर है बी भाव, ऑप्शन नंबर डी।
तो विभाव उन्हें कहते हैं जिसकी, जिसके मदद से या जिसके साधन से, यानी जो ऐसा चीज़ जिसको देख कर या जिसके वजह से हमारे मन में भाव उत्पन्न होता है उसे ही विभाव कहते हैं। आगे प्रश्न है कि इनमें से सोलह मात्राओं वाला छंद कौन सा है? तो इसका सही आंसर है चौपाई। तो चौपाई सोलह मात्राओं वाला छंद है। तो चौपाई में चार मात्राएं होती हैं और प्रत्येक मात्रा में सोलह सोलह मात्राएं होती हैं, ठीक है। तो चौपाई इसका आंसर हो गया। आगे प्रश्न है, एक, एक या अनेक वर्णों की पास पास अथवा क्रमानुसार आवृत्ति को कौन सा अलंकार माना जाता है? ठीक है, तो इसका सही आंसर है अनुप्रास अलंकार, अनुप्रास अलंकार। आगे प्रश्न है कि किस समूह में शब्द ठीक प्रकार से रखे गए हैं? तो चार ऑप्शन है, कह रहा है कि किस समूह में शब्द ठीक प्रकार से रखे गए हैं। तो हम देख रहे हैं भाववाचक संज्ञाएं, तो निराशा, हताशा, भलाई, विजय, भाग्य, ये सारी भाववाचक संज्ञाएं हैं, तो ये तो सही हो गया। फिर देख रहे हैं विशेषण, तो शक्तिशाली विशेषण होता है। क्या करते हैं विशेषण का पहचान करने के लिए उसके बाद कोई वर्ड लगा देते हैं, शक्तिशाली व्यक्ति, ठीक है, तो ये विशेषण हो गया। पराधीन, पराधीन लोग, ये भी विशेषण हो गया। सभ्य लोग, स्वच्छकारी, ये भी विशेषण हो गया। पुराना घर, ये भी विशेषण हो गया, तो ये भी हमारा सही हो गया। अब देख लेते हैं सर्वनाम, तो मैं, तुम, हम, तुम्हारा, क्या, क्यों, ये सारे सर्वनाम के भेद दिए हुए हैं। फिर देख रहे हैं अकर्मक क्रियाएं, तो लजाना, मरना, सोना, लेकिन ये पढ़ना जो यहाँ पे ये अकर्मक नहीं है, ये सकर्मक है, तो ये हमारा गलत हो गया। तो एक दो तीन हमारा सही है, ठीक है। नीचे देख लेते हैं तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा, एक दो तीन हमारा सही है। आगे चलते हैं कि प्रस्तुत वाक्यों में, प्रस्तुत वाक्यों में से लोकोक्ति को पहचानिए, ठीक है। आ बैल मुझे मार, इसको छोड़ देते हैं। टेढ़ी उंगली से अचार निकालना, घी निकालना होता है। घाट घाट का जूस पीना गलत है, पानी पीना होता है। तिल का लड्डू बनाना, तिल का गुड़ बनाना गलत है। तो आ बैल मुझे मार, ये लोकोक्ति सही है, ऑप्शन नंबर ए। आगे प्रश्न है, बैल न कूदे कूदे तंगी, कहावत का अर्थ। बैल न कूदे कूदे तंगी, कहावत का अर्थ, इसका सही आंसर है डी, स्वामी के बल पर सेवक का साहस, स्वामी के बल पर सेवक का साहस। आगे प्रश्न है, पूर्व मध्यकाल का समय कौन सा माना जाता है? पूर्व मध्यकाल का समय कौन सा माना जाता है? सही आंसर है बी, तेरह सौ पचहत्तर से सत्रह सौ, तेरह सौ पचहत्तर से सत्रह सौ, ठीक है। तो यहाँ पे बता दूं कि हिंदी साहित्य को चार कालों में बांटा गया है। हिंदी साहित्य को चार कालों में बांटा गया है। एक तो, एक तो आदिकाल जो एक हज़ार पचास से तेरह सौ पचहत्तर तक होता है, एक पूर्व मध्यकाल जो तेरह सौ पचहत्तर से सत्रह सौ तक होता है, एक उत्तर काल जो सत्रह सौ से नब्बे सौ तक होता है, एक होता है आधुनिक काल जो उन्नीस सौ से उन्नीस सौ चौरासी तक होता है, ठीक है। तो चार कालों में बांटा गया है। अगला प्रश्न है हमारा, तो आगे के चार प्रश्न हमारे गद्यांश दे रखे हैं, तो इस गद्यांश को आप पढ़ लीजिए। और भी गद्यांश दे रखा है, पता नहीं इसमें बहुत बड़ा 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 गद्यांश दे रखा है, तो इसे वीडियो पॉज करके पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और आगे दिखा देता हूँ आपको। तो ये हमारा आगे के गद्यांश है, और भी गद्यांश पढ़े हैं तो इसे भी पॉज करके पढ़ लीजिएगा। आगे गद्यांश मैंने इसको दो तीन बार पढ़ लिया है, आगे और दिखा देता हूँ आपको।
तो ये भी उसी गद्यांश का हिस्सा है। गद्यांश बहुत बड़ा दे रखा है, क्या ही कर सकते हैं, तो इसे भी पढ़ लीजिएगा पॉज करके। अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चन पे, ठीक है। तो गद्यांश में हमारा पहला प्रश्न है कि गद्यांश में कायर किसको माना गया है? तो इसका सही आंसर है ए, जो अपेक्षित परिश्रम से डर कर भाग्य को आश्रय ले ले, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए। आगे प्रश्न है पैंतीस कि भाग्य को कौन लोग दोष देते हैं? पैंतीस है कि भाग्य को कौन लोग दोष देते हैं? तो ए, जो प्रयत्न के अभाव में फल न मिल पाने के कारण बचाव का बहाना खोजते हैं, ठीक है। आगे हमारा प्रश्न है छत्तीस, परिश्रम शब्द, परिश्रम शब्द कौन सी व्याकरणिक इकाई है? परिश्रम शब्द कौन सी व्याकरणिक इकाई है? तो इसका सही आंसर है संज्ञा, बी, ऑप्शन नंबर बी संज्ञा, ठीक है। आगे चलते हैं सैंतीस कि जब हम अपना चिंतन, जब हम अपना चिंतन केवल भाग्यवाद को आधार मानकर करते हैं तब क्या होता है? इसका सही आंसर है सी, हम लक्ष्य की प्राप्ति के लिए अपेक्षित प्रयत्न नहीं करते और असफल हो जाते हैं, ठीक है। तो ये हमारा हो गया हिंदी के प्रैक्टिस सेट नंबर सिक्स। तो मैं कल आपको क्या करूँगा, जो भी हमारे पेपर हुए हैं प्रीवियस ईयर के वो मैं करा देता हूँ आपको, ताकि आप लोगों को पता चल जाए कि हिंदी में आसान ही पूछा जाता है, बहुत टफ नहीं पूछा जाता है। क्योंकि आप लोगों में बहुत सारे लोगों का ये सवाल है कि इस प्रैक्टिस सेट में तो आसान है और आर डब्ल्यू ए का कठिन आता है, लेकिन हमें प्रीवियस ईयर से मतलब होना चाहिए, ठीक है। तो कैसा रहा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।